हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कच्चे आम से बनने वाली चटपटी छुंदे की रेसिपी, या फिर कह लीजिए कच्चे आम की लच्छा चटनी, जिसे आप बना के और महीनों तक स्टोर करके रख के इंजॉय कर सकती हैं जब भी घर में सब्ज़ी ना हो या फिर मन ना हो सब्ज़ी खाने का। उसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक मसाला तैयार कर लेंगे। लेंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे दो चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच जीरा डालेंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम रख देंगे इसको गैस पे और इसको धीमी आंच पे हम थोड़ा इसको रोस्ट कर लेंगे अच्छे से, जब तक कि थोड़ा सा इस इसमें से चटकने की आवाज़ आने न लगे तब तक इसको रोस्ट करेंगे। बहुत ज़्यादा हमको इस, इसको रोस्ट नहीं करना है। रोस्ट करके इसको और ठंडा करके हम ग्राइंड करके या कूट के साइड में रख लेंगे। ये लिया है मैंने आम, आपके पास जितनी आम हो या जितनी ज़रूरत हो उस हिसाब से आम ले लीजिएगा। और उसके बाद आम को अच्छे से धुल लीजिएगा। धुलने के बाद हम क्या करेंगे, एक छीलनी लेंगे या फिर चाकू की हेल्प से आप इसको अच्छे से छील लीजिएगा, ताकि इसमें जो वाइट सॉरी ग्रीन पार्ट होता है ना, वो अच्छे से निकल जाए। बिल्कुल ग्रीन पार्ट नहीं होना चाहिए। और ये बिल्कुल अच्छे से छिल के तैयार है फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, लेंगे एक ग्रेटर, जिससे हम आम चीज़ें ग्रेट करते हैं, गाजर वगैरह सब, वही ग्रेटर, उस पर बहुत अच्छे से सावधानी से इसको सारा आम हमको ग्रेट कर लेना है, क्योंकि इसमें हाथ कटने का बहुत डर रहता है, इसलिए अच्छे से सावधानी से ग्रेट कर लीजिएगा। और उसके बाद जो गुठलियाँ बचेंगी फ्रेंड्स, इसका मैं यूज़ आपको बाद में बताऊंगी लास्ट में वीडियो में, आप इसको बिल्कुल फेंकिएगा नहीं। और देखिए सारा ग्रेट करके रेडी हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको एक कटोरी से इसको हम नाप लेंगे। नापना बहुत ज़रूरी है, नाप लेंगे तो आपका काम बहुत ही आसान हो जाएगा। नापने के बाद हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे, जिस कढ़ाई में हमको इसको बनाना है आप वो कढ़ाई ले लीजिएगा। लेने के बाद उसमें हम नापा हुआ आम कटोरी का सारा उसी में हम ले लेंगे। और लेने के बाद फ्रेंड्स जितना आम है उतना ही हमें लेना है गुड़ या फिर चीनी। मैं तीन हिस्सा गुड़ ले रही हूँ और एक एक हिस्सा चीनी ले रही हूँ, बस आपको दिखाने के लिए, नहीं तो मैं पूरा इसको गुड़ में ही बनाती हूँ। तो उतना हम ले लेंगे। उसके बाद हम सीधे इसको कढ़ाई में डाल देंगे। अभी हमने इसको गैस पे बिल्कुल नहीं रखना है। और डालने के बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसको बहुत अच्छे से चम्मच की हेल्प से इसको हम आम को और गुड़ को बहुत अच्छे से इसको हम मिक्स कर देंगे, ताकि ये बिल्कुल एक में मिल जाए, एक सार हो जाए। और जब ये मिल जाएगा ना, बिल्कुल इस तरह का हो जाएगा, देखिए पानी छोड़ने लगेगा बिल्कुल। जब ये इस तरह का हो जाए उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हम अब हम गैस पे रखेंगे। लेकिन मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए आप पहले मिक्स कर लीजिएगा। उसके बाद इसको हम गैस पे चढ़ा के और फ्लेम मीडियम रख के इसको हम कुक करेंगे। अगर आप वहीं खड़ी हैं तो कुछ देर के लिए दो से तीन मिनट के लिए फ्लेम हाई कर सकती हैं।
और इसको हम कुक करेंगे। जब इस तरह कुक होना स्टार्ट हो जाए तो सबसे पहले उसमें हम डालेंगे आधा चम्मच काला नमक और आधा चम्मच ही सादा नमक हम डालेंगे और थोड़ा सा हल्दी पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। ये लाल मिर्च बिल्कुल तीखी नहीं होती है। और उसके बाद हम डाल देंगे दो चम्मच जो हमने मसाला भून के और पीस के रखा हुआ था ना, वो डाल देंगे। या फिर अपना आम आप देख लीजिएगा जितना आप ग्रेट करके ले रही हैं उस हिसाब से आप घटा या बढ़ा सकती हैं। और इसको बहुत अच्छे से मिक्स करते हुए फ्रेंड्स हम इसको चलाते हुए कुक करेंगे तब तक जब तक ये पूरा थिक ना हो जाए या फिर अच्छे से कुक ना हो जाए और इस तरह का ये दिखने लगे, इसमें लग जाते हैं छः से सात मिनट आराम से लग जाएँगे। इससे ज़्यादा भी लग सकता है या इससे कम में भी ये रेडी हो सकता है। इस तरह का देखिए बिल्कुल हो जाए तो समझ लीजिए कि आपका छुंदा या फिर आम की लच्छा चटनी बिल्कुल तैयार है आपका, क्योंकि जब हम इसको गैस से नीचे उतारेंगे तब ये और भी थिक हो जाएगा ठंडा होने के बाद। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, ये बन के रेडी है। अब हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ़ कर देंगे और ऑफ़ करने के बाद इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा जब मैंने इसको आधा से एक घंटा ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था, तब देखिए इसकी शक्ल इस तरह की हो गई है। ये बिल्कुल ठीक हो गया है। अब क्या करेंगे, एक जार ले लेंगे बिल्कुल पहले से धो के और अच्छे से सुखाया हुआ मैंने लिया है। अब उसी में हम इसको सारा जार में हम भर देंगे। आप चाहें तो कांच की बॉटल ले सकती हैं या फिर अच्छे क्वालिटी की प्लास्टिक की बॉट का डब्बा ले सकती हैं। उसमें इसको हम बहुत अच्छे से भर देंगे और बिल्कुल चम्मच में पानी नहीं लगा रहना चाहिए फ्रेंड्स, तभी हम इसको अच्छे से दो से तीन महीने तक स्टोर करके पूरी गर्मियाँ हम इसको एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन ये उतने दिन तक घर में बचेगा नहीं, उससे पहले ही ये ख़त्म हो जाता है। और इसको हम ठंडा बिल्कुल हो जाए तभी इसको हम जार में भरेंगे और उसके बाद हम ढक्कन लगा के और इसको हम चाहें तो फ्रिज में या फ्रिज से बाहर भी इसको आप रख सकती हैं और इसको जब इच्छा हो तब इंजॉय कर सकती हैं, रोटी से खा सकती हैं इसको आप, आपकी इच्छा चाहे जब इसको एंजॉय करिए। और अब मैं बता रही हूँ आपको, जो गुठली हमने बचा के रखी हुई थी ना, वो उस गुठली को हम ले लेंगे किसी भगोनी में और उसमें एक गिलास पानी डाल के इसको हम अच्छे से दो से तीन उबाल आने तक या गुठली पक जाने तक कुक कर लेंगे। उसके बाद इसको हम उतार के साइड में रख देंगे और इसको अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा उसको, उसके बाद हम हाथों से अच्छे से मसल के उसका पल्प अलग कर लेंगे और गुठली को फेंक देंगे। और अब हम बनाएंगे फ्रेंड्स आम पन्ना बहुत ही आसानी से और गुठ, गुठलियों से आम के आम और गुठलियों के दाम भी इसी में वसूल हो जाएंगे। अब लेंगे हम जो हमने आम का गूदा निकाला था वो, और थोड़ा सा इसमें हम पानी डाल देंगे और पुदीने की पत्तियाँ, काला नमक और जीरा इसमें मिक्स करके आप इसको एंजॉय कर सकती हैं इस गर्मियों में। और ये गर्मी में आपको लू से भी बचाएगा और बहुत ही टेस्टी और यमी लगता है और कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं होगी। वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड्स और हेल्पफुल लगी हो तो और चैनल पे पहली बार आप आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं वो आपको सबसे पहले मिल सके और मैं ऐसी अच्छी अच्छी।